आज बनाएँगे मीठे पुए। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब लगते हैं ये खाने में और होली पर तो ये हर घर में बनाए जाते हैं। तो आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं मीठे पुए एकदम सिंपल तरीके से।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Archana. Welcome to my channel Foodship.
इसे बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप गेहूँ का आटा और एक कप मैदा। आप चाहें तो सिर्फ आटे से या सिर्फ आप मैदे से बना सकते हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ पाउडर किया हुआ चीनी। चीनी आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा डाल लें। वन फोर्थ छोटा चम्मच बेकिंग सोडा डाल दें और इसे अच्छी तरह mix कर लें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ Saunf. Saunf को इस तरीके से हाथों से मसल कर डालना है जिससे कि जो इसका फ्लेवर है वो अच्छी तरह आ जाए। Saunf पुए में बहुत अच्छे लगते हैं तो थोड़ा सा ज़रूर डालें। थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल दें। ड्राई फ्रूट्स में मैंने इसमें किशमिश डाला है। आप चाहें तो अपने मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं। कटा हुआ नारियल भी बहुत अच्छा लगता है इसमें। अब हल्का गुनगुना पानी इसमें डालते हुए एकदम पतला बैटर तैयार कर लेंगे। पानी ध्यान रहे एक साथ बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके डालें। इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए। अब इसे ढककर करीब एक घंटे के लिए रख देंगे। नॉर्मली पुए को हम रात भर के लिए भी इस तरीके से रख सकते हैं और सुबह मॉर्निंग में फ्राई कर सकते हैं। तो अभी मैंने इसे सिर्फ एक घंटे के लिए रखा है। देखिए बैटर बहुत अच्छी तरह तैयार हो चुका है। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए, बिल्कुल पतला है ये। अब इसे फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने पहले से ही पैन गरम कर लिया है और उसमें ऑयल डाल लिया है। अच्छी तरह गरम हो जाने के बाद गैस का फ्लेम जो है वो लो टू मीडियम पर कर लें और इस तरीके से हल्का हल्का इसमें डालते जाएं। जब इसे डालेंगे तो ये अपने आप पैन में फैल जाएगा। गैस का फ्लेम जो है वो धीमा ही रखें जब तक कि ये अच्छी तरह सेट नहीं हो जाता है। थोड़ी देर बाद इसे कलछी की सहायता से ऑयल इसके ऊपर डालते जाएं और जब ये अच्छी तरह सेट हो जाए तो इसे बहुत ही हल्के हाथों से पलट दें। दूसरी तरफ से जब अच्छी तरह ये सेट हो जाए तो गैस का फ्लेम आप थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं और थोड़ी-थोड़ी देर पर इसे पलटते जाएं। देखिए अब ये मीठे पुए फ्राई हो चुके हैं अच्छी तरह, तो इसे बाहर निकाल लेते हैं। बाहर निकालने से पहले इसे इस तरीके से हल्का सा दबा दें जिससे कि इसका जो एक्स्ट्रा जो ऑयल है वो निकल जाए।
इसी तरीके से बाकी के पुए भी तैयार कर लेंगे। पुए को फेंटते समय आप दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे मैंने पानी से फेंटा है, आप चाहें तो दूध में भी इसे बना सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट जो है वो बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसे थोड़ा देर इसी तरीके से छोड़ दें। उसके बाद जब ये सेट हो जाए तो पलट लें और अच्छी तरह फ्राई करने के बाद बाहर निकाल लें। देखिए हमारे मीठे पुए बनकर तैयार हो चुके हैं। इसे आप अब इसी तरीके से सर्व कर सकते हैं दही के साथ, सब्जी के साथ, और अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो इसे नॉनवेज के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you.